हेलो एवरीवन, मैं देवेश देवांगन आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। हम लोग Compound Interest चक्रवृद्धि ब्याज को लेकर चल रहे हैं और उसी को आगे लेकर चलेंगे। इसमें बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के क्वेश्चंस हैं, मैं धीरे-धीरे उसको आपके सामने लेकर आ रहा हूं। तो यदि आपने पिछला पार्ट नहीं देखा है जिसमें मैंने ट्रिक स्टार्ट किया है या कॉन्सेप्ट को स्टार्ट किया है तो उसको बिल्कुल देख लीजिए, तब जाके आपको आगे आने वाले पार्ट समझ में आएंगे और वो धीरे-धीरे क्लियर होते चले जाएंगे। तो शुरू करते हैं क्वेश्चंस, समझने का प्रयास करेंगे। बहुत आसान आसान प्रश्न होते हैं समझने के बाद। 3000 का 10% वार्षिक दर से एक वर्ष 4 माह का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा? ऐसे वाले क्वेश्चंस यदि आप फार्मूले से करने जाएंगे तो बहुत ज्यादा तकलीफ हो जाता है। What will be the compound interest of rupees 3000 at 10% per annum for 1 year and 4 months? तो देखेंगे इसको हम लोग अपने ट्रिक से कैसे बनाएंगे। बहुत आसान है, ऐसा ट्रिक आपको बहुत सारे वीडियोस में मिल जाएगा, बुक्स में मिल जाएगा। ठीक है, चलिए इसमें दो देखो, यहाँ पे 3000 की बात कर रहा है, वो 3000 रुपये है, इतना तो क्लियर है। यदि आपने नहीं देखा है ट्रिक तो बिल्कुल देख लीजिए, इससे पहले दो पार्ट्स ऑलरेडी हो चुके हैं। ठीक है, ये फर्स्ट ईयर और ये सेकेंड ईयर, ऐसा लेकर चलेंगे हम लोग, फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर लेकर चलेंगे। लेकिन इसमें एक वर्ष 4 माह की बात कर रहा है वो, ठीक है, और 10% दिया, ठीक है, 10% को हम लोग करते हैं। ये टेन परसेंट, 10% इसका क्या आ जाता है, 300, अगेन 300 सेकेंड ईयर में, हालांकि सेकेंड ईयर पूरा कंप्लीट नहीं हो रहा, देखेंगे उसको मैं समझाऊंगा। ये 300, ये 300, ठीक, और यहां से और 10% ये 30, इतना तो क्लियर हो गया। अब ध्यान देंगे कि फर्स्ट ईयर तो पूरा कंप्लीट है, फर्स्ट ईयर पूरा कंप्लीट है, लेकिन सेकेंड ईयर जो है सिर्फ 4 मंथ, 4 माह वो जा रहा है, पूरा का पूरा सेकेंड ईयर जो है कंप्लीट नहीं हो रहा है, मतलब इतना इंटरेस्ट तो उसको नहीं मिलेगा। तो कितना मिलेगा, ठीक है, Compound Interest ये 300 हो गया प्लस ये 300 हो गया, 4 मंथ कितने मंथ में से, 12 मंथ में से, 4 अपॉन 12 मंथ ऐसा ले लेंगे, ठीक है। और इधर कितना हो रहा है, 300 प्लस 30, ये 330, ये ऐसा कर लेंगे हम लोग। ये 300 तो क्लियर है, लेकिन जब सेकंड ईयर में जा रहा है तो सेकंड ईयर में सिर्फ 4 महीने की बात कर रहे हैं, 4 मंथ की बात कर रहे हैं, आउट ऑफ 12 मंथ्स, तो ऐसा कर लेंगे हम लोग, ठीक है। ये 300 प्लस ये 1 अपॉन क्या हो जाएगा, चार तिया बारह था, 1 अपॉन थ्री, ये 330, यहां से ये कैंसिल हो गया 110, तो ये हो जाएगा 410 रुपीज, 410, ये हमारा आंसर हो जाएगा। देखो ये इजीली कैलकुलेट हो गया, हम लोग ट्रिक से निकाले तो। आप चाहें तो इसको फार्मूला में ट्राई कर सकते हैं, मैं नहीं ट्राई करूंगा भाई फार्मूले में, ठीक है, आप चाहें तो ट्राई करके देख सकते हैं।
और थोड़ा सा दिक्कत आएगा इसमें, लेकिन उसमें भी वही करना है, वन अपॉन थ्री ईयर ही लेना है। हालांकि इसमें कैलकुलेशन ईजी पड़ता है, उसमें थोड़ा सा टफ पड़ेगा, ठीक है। चलिए इस प्रकार का क्वेश्चन कुछ रहेगा इस पार्ट में। बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न हैं, मेरे को अच्छा लगता है ऐसा क्वेश्चन बनाने में, सॉल्व हो जाता है तो बहुत कॉन्फिडेंट बढ़ जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पांच हजार का पांच प्रतिशत वार्षिक दर से एक सही एक बटे दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, मतलब डेढ़ साल बोला हुआ है। What will be the compound interest of rupees five thousand at five percent per annum for one and half years, one and half years. ठीक, चलिए देखते हैं। अब चा, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं, ये बन जाएगा आपसे, जैसा बताया हूँ वैसे ही ट्राई करेंगे, बिल्कुल बन जाएगा। पाँच हज़ार दिया हुआ है और फाइव परसेंट दिया हुआ है, ठीक है। ये फाइव परसेंट मैं लेके चल रहा हूँ इसमें, ठीक है। टेन परसेंट फाइव हंड्रेड होता है तो फाइव परसेंट टू फिफ्टी, ये टू फिफ्टी हो गया, ये टू फिफ्टी हो गया, वन एंड हाफ ईयर्स देखेंगे उसको, फिर से इसका फाइव परसेंट ले लेंगे, ठीक है। Two fifty into five by hundred, ये कैंसिल हो गया, पाँच दूनी दस हो गया, ट्वेल्व पॉइंट फाइव आ गया, ठीक। ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव ऐसा पॉइंट वाला जो आता है वो फॉर्मूले से बहुत ज़्यादा कठिन हो जाता है ऐसा निकालना, इसमें इजी है, ठीक। Compound interest यहाँ से कितना आ जाएगा, ये टू फिफ्टी प्लस ये one and half years, half years दिया हुआ है वन अपॉइंट टू, ये वन कंप्लीट हो गया, हाफ ईयर्स के इधर से लेंगे, ये two fifty plus twelve point five, two fifty plus twelve point five, ठीक। यहां से ये टू फिफ्टी का टू फिफ्टी लिख लेंगे, प्लस ये कितना हो जाएगा, देखो वन अपॉइंट टू को नीचे ले लेंगे, चलिए इसको जोड़ लेते हैं हम लोग, पॉइंट फाइव ये हो गया और ये टू हो गया और ये सिक्स हो गया, ये two sixty two by two ऐसा हो गया, ठीक है। इसको डिवाइड कर लेंगे, ये बहुत छोटे छोटे कैलकुलेशन है, बजाय इसके कि आप फॉर्मूले से जाएंगे तो बड़ा कैलकुलेशन आएगा। यहां से कितना हो जाएगा, ये one three one point two five, ये ऐसा हो जाएगा, one three one point two five. अब इसको जोड़ना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है। ये पॉइंट टू फाइव में लगा लिया, ये वन आ गया, थ्री एंड फाइव एट हो गया, और ये three eighty one point two five, ये हमारा आंसर हो जाएगा। कितना आसानी से ये कैलकुलेट हो गया, कितना आसानी से ये इसमें कैलकुलेट हो गया, ये फॉर्मूले में बहुत ज़्यादा टफ जाएगा। तो इस चीज़ को समझना है आपको, बहुत सारा हम लोग क्वेश्चन करेंगे अभी, पूरा क्लियर हो जाएगा आपको, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। और आपको बुक्स में ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, आप चाहे तो उसको ट्राई कर सकते हो। ट्रिक समझ में नहीं आता, दो तीन बार देखिए, कोई दूसरा क्वेश्चन उठा के उसको करने का प्रयास कीजिए, एक बार आप कर लेंगे फिर वो समझ में आ जाएगा। और ये ऐसा ट्रिक है जिसको नहीं भूलेंगे आप लोग एग्जाम्स में, ठीक है। और भूलेंगे तो आप फार्मूले से ट्राई कर सकते हैं। चलिए अभी और क्वेश्चन करके देखते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसको आप फार्मूले से बनाने जाएंगे तो ये शायद ही बने। ठीक है, दस हजार का दस प्रतिशत वार्षिक दर से एक साल तिहत्तर दिन का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा? What will be the compound interest of rupees ten thousand for ten percent per annum for one year and seventy three days? ऐसा ये घबराने वाली बात नहीं है कि वन ईयर तो दिया फिर सेवेंटी थ्री डेज दिया है, कैसे कैलकुलेट करना है करके, ऐसा कुछ नहीं है। सभी क्वेश्चन का क्या रहता है, एक आधार रहता है, वहीं से वो क्रिएट होता है, तो घबराने वाली कोई बात नहीं है। दस हजार ले लेंगे पहले, ठीक है, ये दस हजार समझेंगे, मैं इसको जो समझाने का प्रयास कर रहा हूं। और यहाँ पे टेन परसेंट दिया हुआ है, क्या टेन परसेंट, दो ईयर का तो पहले ले लेते हैं, एक साल तिहत्तर दिन है फर्स्ट ईयर और ये सेकेंड ईयर, ये कितना हो जाएगा वन थाउजेंड, अगेन ये, ये वन थाउजेंड, ऐसा हो गया। फिर ये हंड्रेड रुपीज, इतना तो क्लियर है, बहुत देर हो गया ऐसा करते करते, इतना क्लियर है, ठीक है। Compound interest, तो ये वन थाउजेंड फर्स्ट ईयर तो पूरा का पूरा कंप्लीट हो रहा है, एक साल तिहत्तर दिन बोल रहा तो एक साल तो पूरा कंप्लीट हो रहा है, ठीक है। लेकिन ये सेवेंटी थ्री डेज की बात कर रहा है, यहाँ पे कितने दिन की बात कर रहा है, सेवेंटी थ्री डेज की बात कर रहा है। तो seventy three days out of three sixty five days, total number of years, total number of, uh, days in a year three sixty five, ये ऐसा हो जाएगा। और यहां से वन थाउजेंड और वन हंड्रेड, इलेवन हंड्रेड, ये ऐसा हो गया। तो ये जो डेज देगा ये हमेशा इसके मल्टीपल में देगा, या इससे ये डिवाइड हो जाएगा हमेशा। Seventy three into one, seventy three into two, seventy three into four, seventy three into five, ये हो जाएगा। आप करके देख लीजिए, तिहत्तर दिन, दो सौ उन्नीस दिन, ऐसा करके वो देगा, ठीक है। ये हो जाएगा वन थाउजेंड प्लस ये हो जाएगा वन अपॉन फाइव, ये याद रहता है, ये वन अपॉन फाइव आएगा, फाइव टाइम्स में कैंसिल कर देगा। जनरली आपको डेज ऐसा दिखेगा, seventy three into one, seventy three into two, seventy three into four, ये ऐसा, ये थ्री फोर ऐसा करके ये डेज दिया रहता है, इसी के मल्टीपल में ही रहेगा, ठीक है। तो ये ऐसा हो जाएगा वन बाई फाइव, ये वन वन जीरो जीरो ऐसा कर लिए हम लोग, ये वन थाउजेंड एज इट इज में लिख लिया, और इसको फाइव से डिवाइड करेंगे, ये two hundred twenty two twenty, ये टू ट्वेंटी आ गया, फिर वन टू टू जीरो ये रुपीज आएगा, ये हमारा आंसर। आप चाहें तो अपने मेथड से कैलकुलेट कर सकते हैं। मैं बार बार इसलिए बोलता हूँ क्योंकि कई लोग इससे सेटिस्फाई नहीं होते हैं, सर ये क्वेश्चन बन गया इसको बना के दिखाओ, सर ये क्वेश्चन बन गया इसको बना के दिखाओ। कमेंट में बहुत सारे वैसे रहते हैं, रिमाइंडर में पार्ट बनाया था तो बहुत सारे वैसे कमेंट आते हैं, सर इसको करके दिखाओ, उसको करके दिखाओ। बनते सब हैं, आपको ट्राई करना है, ठीक है। कई लोग मेरी परीक्षा लेते रहते हैं कि ये बना पाते हैं कि नहीं, वो बना पाते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। चलिए, दस हजार का दस प्रतिशत वार्षिक दर से एक साल दो सौ उन्नीस दिन आ गया, का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा? What will be the compound interest of rupees ten thousand at ten percent per annum for one year and two nineteen days. One year and two nineteen days, दो सौ उन्नीस दिन की बात कर रहा है ये। क्या है यहाँ पे टेन थाउजेंड ही है क्या? हाँ, एक्चुअली मैं क्वेश्चन को समझाने के लिए है, डिजिट्स मैं सब सेम लेकर चल रहा हूँ, ठीक है। ये फर्स्ट ईयर, ये सेकेंड ईयर, ये कितना आ गया टेन परसेंट है, वन थाउजेंड आ गया, अगेन वन थाउजेंड आ गया, ये तो क्लियर है ना सबको। फिर यहाँ से ये हंड्रेड आ गया। Compound interest डायरेक्ट आ जाता है, देखो compound interest one thousand plus two nineteen days की बात कर रहे हैं वो, दो सौ उन्नीस दिन, तीन सौ पैंसठ दिनों में, और यहाँ से ये ग्यारह सौ आ गया, ठीक है। तो यहाँ से ये वन थाउजेंड प्लस, देखो इसको, इसको हाँ सेवेंटी थ्री इंटू थ्री करके देखें क्या क्या आ रहा है, तीन तिया नौ आ गया, सात तिया इक्कीस आ गया, देखो दो सौ उन्नीस आता है। मैं बोल रहा हूँ इसी के मल्टीपल में वो देगा, वो उसके मल्टीपल में ही देगा, मतलब ये थ्री बाई फाइव हो गया, three by five into one one zero zero, ठीक। अभी इसको कैलकुलेट किए थे, ये दो सौ बीस आया था, ये दो सौ बीस लिख लिए हम लोग, ये वन थाउजेंड प्लस यहाँ से कितना लिख सकते हैं, six six zero, six six zero, ये ऐसा हो जाएगा। तो हमारा Compound Interest आ गया वन सिक्स सिक्स जीरो, ये हमारा आंसर आ जाएगा। बहुत इजीली ये बन गया, ठीक है। तो इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चन हैं अभी मेरे पास, मैं उसको धीरे धीरे आपको बताते चले जा रहा हूँ, और पार्ट्स में हम लोग टाइप्स को कैटेगराइज करके रखे हुए हैं, वो धीरे धीरे बढ़ते चला जाएगा, लास्ट तक आपके Compound Interest के सारे क्वेश्चंस आपसे बनने लगेंगे। अब हम लोग आगे चलेंगे, ये तीसरे ईयर तक भी चले जाएगा। बीस हजार चार सौ अस्सी का छह सही एक बटे चार प्रतिशत, प्रतिशत में भी वो थोड़ा टफ हो गया। वार्षिक दर से दो वर्ष तिहत्तर दिन का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा? What will be the compound interest of rupees twenty thousand four hundred eighty eight six one by four percent per annum for two years and seventy three days. अभी देखो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा ये बढ़ाया हुआ है और ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, तो ये क्वेश्चन है एग्जाम में आने लायक। ये थोड़ा अमाउंट को चेंज किया हुआ है, ये हम लोग ऐसा ले लेंगे अमाउंट जो दिया हुआ है, ठीक है। फिर उसके बाद Rate of Interest यहाँ पे क्या दिया है, Rate of Interest छः सही एक बटे चार, मतलब छः चौक चौबीस एक पच्चीस, twenty five by four percent, इसको कैलकुलेट करेंगे तो वन अपॉन सिक्सटीन आएगा, ठीक है। वन अपॉन हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे परसेंटेज आने के लिए, वन अपॉन सिक्सटीन आएगा। तो इसका वन अपॉन सिक्सटीन निकालने हमको आवश्यकता पड़ेगी, पहले से ही हम लोग निकाल कर रख लेते हैं। ये वन अपॉन सिक्सटीन, ये one two eight zero, one two eight zero times cancel होगा। फिर इसका निकालने की आवश्यकता पड़ेगी one two eight zero divided by sixteen, ये एट टाइम्स एट जीरो, ये ऐसा आएगा, ठीक है ना। चलिए इसको हम लोग ऐसा कर लेते हैं, टू एट क्या है फोर एट जीरो, ये फोर एट जीरो, ठीक। तीन साल की बात कर रहे हैं, two years and seventy three days, तो इसका सिक्सटीन पर जो है वन अपॉन सिक्सटीन, इसका कितना आ गया वन टू एट जीरो आ गया, ये वन टू एट जीरो आ गया और फिर से वन टू एट जीरो आ गया।
जब ये जाता है सेकेंड ईयर में तो ये एटी देता है, थर्ड ईयर में जाता है तो ये एटी देता है, फिर ये एटी देता है और सोलह पंच अस्सी ये फाइव देता है। ये ईयर तो पूरा का पूरा कंप्लीट हो रहा है, ये ईयर पूरा का पूरा कंप्लीट हो रहा है, लेकिन ये नहीं हो रहा है, ठीक है, ये ईयर पूरा कंप्लीट हो रहा है। तो इसको हम लोग जोड़ लेंगे, compound interest is equal to ये कितना हो जाएगा, देखो यहां से जीरो आठ या चौबीस का चार और यहाँ से टू ऐसा कर लिया मैं, और ये सिक्स और कितना हो जाएगा two, two six four zero ये कंप्लीट है, प्लस सेवेंटी थ्री डेज तो seventy three by three sixty five और ये पूरा का पूरा आ रहा है, उसमें कितना आ रहा है यहाँ से मैं फाइव और ये फिर से ऐसा हो जाएगा और ये वन फोर फोर फाइव, ये ऐसा हो रहा है क्या, ठीक है, टू सिक्स फोर जीरो डिवाइड, ये वन अपॉन फाइव होता है, सीधा सीधा वन अपॉन फाइव, तो वन फोर फोर फाइव का हम लोग फाइव से डिवाइड कर लेंगे, ये two times then eight times then nine times two eighty nine, two eighty nine. तो हमारा यहाँ से आंसर कितना हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा नाइन और two nine two, two nine two nine rupees two nine two nine, ये हमारा आंसर हो जाएगा। कैलकुलेशन आप फटाफट करना तब सीखेंगे जरा जब आपको टेबल ये पता रहेगा। मैं इसको कैसे कैलकुलेट कर गया, सोलह एकम सोलह, फिर उसके बाद ये टू टाइम्स कैंसिल हो गया, फिर एट टाइम्स वन ट्वेंटी एट आता है, मेरे को पता था, तो वो कैलकुलेट होता चला गया। वैसे ही इसमें सेवेंटी थ्री वाला तो मैं बता चुका हूँ, इस टॉपिक में आपको पूरा पता चल जाएगा, ऐसा डेज आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अभी और भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है इस पार्ट में, सबको करके देखते हैं, आप उसको रजिस्टर में नोट करते चले जाइए, बनाते चले जाइए, धीरे धीरे क्लियर होता जाएगा आपको। ऐसा क्वेश्चन बहुत सारे बुक्स में दिखाई देंगे, जरूरी नहीं है कि इसको कहीं आपको देखने नहीं मिलेगा, यहीं से मिलेगा, बहुत सारे बुक्स में मिल जाएगा, ठीक है। अभी और क्वेश्चन करके देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ ऐसा ही है, देखते हैं उसको। छह हजार का दस प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष चार माह का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा? What will be the compound interest of rupees six thousand at ten percent per annum for two years and four months? वैसा ही है, अब तो आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा, मैं उम्मीद करता हूं। ये छह हजार दिया हुआ है क्या? ठीक है, ये छह हजार, ठीक, दो वर्ष चार माह का दिया हुआ है, देखेंगे समझेंगे, बहुत ईजी है। टेन परसेंट दिया हुआ है, टेन परसेंट तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये सिक्स हंड्रेड, ठीक है, ये अगेन सिक्स हंड्रेड, ये भी सिक्स हंड्रेड। वैसे कैलकुलेट तो पहले फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर को करना है, लेकिन मैं ऐसा लिख लेता हूँ क्योंकि मैं जा रहा हूँ बार बार वही आ रहा है। ये अगेन सिक्सटी आ गया, थर्ड ईयर में जाएगा फिर से सिक्सटी देगा, ये ये भी सिक्सटी देगा और ये अपना टेन परसेंट यानी कि सिक्स देगा ये।
यानी कि क्या देगा वो, सिक्स देगा। ठीक, चलिए अभी क्या बोल रहा है, compound interest कैलकुलेट करना है। कंपाउंड ये तो क्लियर दिख रहा है, छह दूनी बारह मतलब ट्वेल्व सिक्सटी, ये तो कंप्लीट है। प्लस जब थर्ड ईयर में जाते हैं तो थर्ड ईयर पूरा नहीं होता है, उसमें सिर्फ फोर मंथ की बात कर रहा है वो, सिर्फ फोर मंथ, तो ये फोर अपॉइंट ट्वेल्व हो जाएगा, फोर अपॉइंट ट्वेल्व, इसको हम लोग जोड़ लेंगे, सिक्स हंड्रेड, ये क्या one twenty, one twenty six, तो सेवन ट्वेंटी सिक्स, ये सेवन ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। ठीक, ये ऐसा हो गया। यहां से ट्वेल्व सिक्सटी ये कंप्लीट है, और वन अपॉइंट थ्री है क्या ये, seven two six divided by three, one upon three हो जाएगा, थ्री टू जा, देन थ्री फोर जा, देन थ्री टू जा, टू फोर टू, ये टू फोर टू आ गया। तो रुपीज यहां से आंसर आ जाएगा टू एंड टेन हो जाएगा क्या ये, ठीक है, और ये फाइव और ये वन फाइव जीरो टू, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, इसको ऐसे बनाना है। पिछला वाला क्वेश्चन कैलकुलेशन थोड़ा सा लेंदी था उसमें, अब इसको समझ लीजिए। जहां पे ये ऐसा आएगा जो ईयर कंप्लीट नहीं होगा उसको अलग से ले लेंगे और जो कंप्लीट हो जाएगा उसको अलग से ले लेंगे। इसीलिए मैं आपको शुरू शुरू में बता रहा था ये फर्स्ट ईयर का है, ये सेकंड ईयर का है और ये थर्ड ईयर का है, क्योंकि जिस जो ईयर कंप्लीट नहीं रहेगा उसको हम लोग ऐसा कर लेंगे। इसको अलग अलग रखने का यही फायदा है हमको कि क्लियर पता चल जा रहा है कि कौन सा फर्स्ट ईयर में बन रहा है, कौन सा सेकंड ईयर में, कौन सा थर्ड ईयर में। तो अभी और क्वेश्चन करके देखते हैं, क्लियर होते चले जाएगा। चलिए क्वेश्चन दिया हुआ है, आठ हजार का बीस प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष छह माह का वार्षिक रूप से संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा? What will be the compound interest of rupees eight thousand at twenty percent per annum for two years and six month compounded yearly? ठीक है, इजी हो गया है अब तो, अब कोई दिक्कत वाली बात नहीं। एट थाउजेंड, ठीक है, एट थाउजेंड की बात कर रहा है वो, और कितना परसेंट है यहाँ पे, ट्वेंटी परसेंट, तो एट थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट ये हो जाता है कितना, सोलह सौ हो जाता है क्या, ठीक है, ये फिर से सोलह सौ, ये सोलह सौ, for the first year, for the second year और द थर्ड ईयर। ठीक, फिर यहां से इसका ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, इसका ट्वेंटी परसेंट कितना होगा, थ्री ट्वेंटी होगा क्या, हाँ थ्री ट्वेंटी होगा, और ये थ्री ट्वेंटी होगा, और ये फिर से थ्री ट्वेंटी देगा। देखो कैलकुलेट आप इजीली कर सकते हैं, कैसे थ्री ट्वेंटी पता चला, ये टेन परसेंट वन सिक्सटी होता है, ट्वेंटी परसेंट डबल हो जाएगा थ्री ट्वेंटी। ठीक, आगे चलेंगे, इसका हम लोग फिर से ले लेंगे कितना परसेंट, ट्वेंटी परसेंट, ये आ जाएगा सिक्सटी फोर। ठीक, compound interest, compound interest ये ईयर कंप्लीट हो रहा है और इसमें थर्ड ईयर में क्या दिया हुआ है, थर्ड ईयर में सीधा सीधा हाफ दिया हुआ है छह माह, मतलब इसका हाफ हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सोलह दूनी बत्तीस, थर्टी टू हंड्रेड और ये थ्री टू जीरो, आप लोग जोड़ लेंगे इसको, ये three five two zero, three five two zero आ रहा है, प्लस इसका सीधा सीधा आधा करना है, इसका सीधा सीधा हमको क्या करना है, आधा करना है। ठीक है, ये इसको हम लोग जोड़ लेंगे पहले, ठीक है पहले जोड़ लेते हैं, कितना आ रहा है ये फोर और यहाँ से छः चार दस, ये ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, और थ्री थ्री ये हो जाता है सिक्स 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 ट्वेल्व और थर्टीन, ये ऐसा हो गया थर्टीन, और ये टू थ्री जीरो फोर, ठीक टू थ्री जीरो फोर। इसको दो से डिवाइड करेंगे, क्यों दो से डिवाइड करेंगे, चलो मैं एक स्टेप और लिख लेता हूँ। ये छः बटे बारह, छः महीने की बात कर रहा है वो, टू थ्री जीरो फोर, छः महीने की बात कर रहे हैं। यहाँ पे क्वेश्चन में साफ साफ दिया हुआ है कि दो वर्ष छः माह, तो दो वर्ष का तो बिल्कुल कैलकुलेट हो गया है, छः माह का इसका आधा कर लेंगे, वन अपॉइंट टू हो जाता है ये, three five two zero plus one upon two हो जाता है, वन जा अगेन वन जा, फिर फाइव जा ए टू जा, ऐसा कैलकुलेट हो गया, और ये टू सेवन सिक्स और यहाँ से four, four six rupees four six seven two, ये हमारा आंसर हो जाएगा, compound interest आ जाएगा, जो भी वो पूछा हुआ है two years and six month. ठीक है, देखो आपको धीरे धीरे समझना है, कोई भी ट्रिक क्या है एक बार में माइंड में नहीं बैठता है, धीरे धीरे बैठता है वो, बशर्ते आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है। आप जितना ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे फिर आपके माइंड में वो बैठते चला जाएगा। अभी और क्वेश्चन है उसको भी करके देखते हैं। ब्याज जब वार्षिक रूप से नियोजित हो तो 6000 की राशि 10% वार्षिक दर से एक सही एक बटे दो वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा? The compound interest on rupees six thousand ten percent per annum for one and half years when the interest being compounded annually. ऐसा कुछ क्वेश्चन देख चुके हैं क्या? लेकिन ये एग्जाम में आया हुआ था तो मैं इसको भी लेके चल रहा हूँ। ठीक है, चलिए इस बोर्ड, ये ये बोर्ड ऐसा है जिसमें रियल रूप से कोई पढ़ा नहीं है, सब वर्चुअल ही पढ़े हैं, और जब से मैं इसमें लिया कोई भी क्लास, मेरी क्लास यहाँ पे कोई नहीं लिया है। ठीक है, ये बोर्ड पूरा वर्चुअली है, यूट्यूब के लिए ही है, कोई बात नहीं। चलिए ये ऐसा कर लेते हैं, कितना दिया है वन एंड हाफ ईयर्स, मतलब दो ईयर्स ही लेना पड़ेगा, दूसरा दो, दो साल ही लेना पड़ेगा। टेन परसेंट दिया है क्या, तो बहुत ईजी है क्वेश्चन, आपसे बन जाएगा ये। ये ऐसा हो गया, ये सिक्सटी हो गया, सीधा सीधा compound interest आ गया। ये six hundred plus one and half years, तो वन अपॉन टू, ये कितना हो गया सिक्स हंड्रेड एंड सिक्सटी। ये ऐसा कर लेंगे, ये सिक्स हंड्रेड, ये one upon two three three zero, ये ऐसा आ गया छः तीन नौ, नौ सौ तीस, तो रुपीज़ नाइन हंड्रेड एंड थर्टी ये आंसर आ गया। कितना जल्दी वो बन जाता है, ये मैं बनाया हूं अभी, समझाते रहता हूं तो ज़्यादा समय लगता है, और भी जल्दी ये बन जाएगा। ठीक है, अच्छी बात यह है कि हाँ कैलकुलेशन थोड़ा इजी था, ये टेन परसेंट है तो छः हज़ार का दस प्रतिशत, फिर टेन परसेंट अगेन, फिर यहाँ से टेन परसेंट, इसको मैं तरीका को समझा चुका हूँ पहले ही।
Compound interest ये ईयर कंप्लीट है, ये ईयर आधा है, छह महीने की बात कर रहे हैं तो वन अपॉइंट टू लगा लिया मैं, इसको जोड़ लिया मैं, इसको जोड़ा हुआ हूँ, ठीक है, first year and second year, तो मैं इसको जोड़ा हुआ हूँ, फिर ये आधा कर लिए, ये जोड़ लिया, Compound interest आ गया, ठीक है। तो इस पार्ट में इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट पार्ट में और फिर नया क्वेश्चन रहेगा। हम लोग Compound Interest को धीरे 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 आगे लेकर चलेंगे। लास्ट पार्ट तक आपको लगभग सभी टाइप मिल जाएंगे और आपको कहीं भी इधर उधर खोजने की आवश्यकता नहीं है। लास्ट में जब कंप्लीट होगा तो मैं पूरे के पूरा क्वेश्चन आपको पीडीएफ के रूप में दे दूंगा, आप वहां से उसको प्रैक्टिस के लिए डाउनलोड कर सकते हैं और फिर जो भी रेफरेंस के लिए वीडियो देख सकते हैं। तो मैं देवेश आप लोग के लिए ऐसे ही लेसन लेके आता रहूंगा, आप मेरे साथ बने रहिए, वीडियोस देखते रहिए, शेयर करते रहिए। Thank you.